नमस्कार, मेरा नाम कुमार गौतम और आप देख रहे हैं Capital TV Bihar और हम हैं आपके सामने कुमार गौतम। आपको बताएंगे कि लोकसभा चुनाव में कई कई मुद्दों के साथ नेताओं के बयान किस तरीके से फनी अंदाज में आ रहे हैं। जी हाँ, वोटिंग परसेंटेज कम होने की वजह से नेताओं के चिंता, सर के ऊपर जो चिंता है वो उसकी लकीरें बढ़ गई हैं। इन नेताओं में सबसे पहला नाम आता है नीतीश कुमार का और आइए हम आपको बताते हैं कि नीतीश कुमार किस अंदाज में परेशान हैं और अपील कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वोटिंग और परसेंटेज बढ़े। भाई आप लोग तो घर से निकलना ही भूल गए का जी? आप लोग को तो मालूम है कि इस बार चुनाव है, चुनाव में जितना हम लोग काम किए हैं तो इसको लेकर वोटवा कीजिएगा ना। आप वोटवा कीजिएगा तबे ना आप लोग का फिर आगे का काम होगा विकास का। और देखिए अब तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी पटना में आ गए हैं। आ कितना काम हो रहा है बताइए, पहले होता था ये सब। हम लोग तो कितना काम किए हैं आपके लिए, इसलिए घर से निकलिए, वोट कीजिए। क्या विजय बाबू? <laughs> ठीक है कह सर, आप तो हमेशा आप खाली हंसिएगा, अपीलो कीजिएगा कि भाई सब लोग निकलिए, चलिए आप इनके बदला हम ही कह देते हैं। इसलिए अगली बार जब चुनाव होगा तो सब लोग घर से निकलिएगा और सवेरे से लाइन लग जाइए। अगर गर्मी का मौसम है तो सवेरे निकल जाइए, लाइन लगा करके सब लोग एकदम बढ़िया से वोट कीजिए ताकि एकदम टकाटक एकदम जिसको बोलते हैं ना कि वोटिंग और परसेंटेज धाएँ धाएँ बढ़ जाए। जाइए वोट कीजिएगा। तो नीतीश कुमार के बाद आइए laluprasadyadav कैस किस अंदाज में जनता से अपील कर रहे हैं कि कैसे वोटिंग और परसेंटेज बढ़े। तो देखिए उन्होंने एक सभा में क्या कहा। देखिए हम laluprasadyadav सब लोग से अपील कर रहा हूं कि इस बार आप लोग बढ़िया से वोटिंग डालिए, इतना वोट कीजिए कि सब पीएम मोदी भाग जाए यहाँ से हेलीकॉप्टर से। और एक दुगो नहीं, जितना आदमी सब है सब लाइन लगा करके इस बार सत्तू बाद में खाइएगा, जलपान बाद में कीजिएगा, पहले वोट कीजिएगा, तब ना वोटिंग में बढ़ेगा तो नेताजी सब जीतेगा जी, बुझे कि नहीं? इसलिए अब की बार एकदम आप लोग लाइन लगा के वोट कीजिए। चलिए प्रेम से लाइन लग जाइएगा। अगली आवाज़ rahulgandhi की। rahulgandhi भी जगह जगह अपील कर रहे हैं। उन्होंने कहा, देखो भैया क्या होता था पहले, पहले कम वोटिंग होती थी, लोग घरों से कम निकलते थे। इस बार मोदी जी को आउट करना है। 400 पार की गारंटी मैं आपको देता हूं कि कहीं से भी इस बार मोदी जी नहीं आएंगे। तो भैया इस बार तैयार हो जाइए, आप लोग घरों से बाहर निकलिए। और मैं तो कहता हूं कि आप लोग घर से बाहर निकलिए और एक बार 4 जून के बाद तो मैं पूरे देश में टकाटक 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 आप वोट देंगे, मैं फटाफट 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 अपनी योजना योजना आपको दूंगा गारंटी के साथ। तो चलिए, देखा आपने, ये है नेताओं का अंदाज और बयान। और हम चाहते हैं, हमारी टीम भी चाहती है कि आप लोकतंत्र के इस महापर्व में ज़रूर भाग लीजिए और लोकतंत्र के इस मजबूती के लिए आपका वोट करना बहुत ज़रूरी है। तो बतवा तो आप लोग समझ ही गए हैं ना जी कि घर से निकलना है, सबको वोट करना है। का विजय बाबू? <laughs> आप खाली हंसबे कीजिएगा कि चल के वोटो कीजिएगा। चलिए अगला बार हम लोग फिर किसी मुद्दा पर मिलेंगे, वोटो करना है कि नहीं करना है। ठीक है, गुड बाय।